अरी मुशक जी आप इतना भी नहीं समझते क्या मा के समख्च ऐसे ही चला जाओंगा तो क्या वो व्यथित नहीं होंगी अपने उदर को बानने के लिए कुछ तो करना चाहिए ना मुझे रभू मैं आपकी कुछ साहिता करूँ आप मुझे अपने उदर पर बांध लीजिए हाँ अवश्य धन्यवाद देखा मुशक जी माने कहा था ना मुझे कोई शत्ती नहीं पहुँच सकती अपने जिर्णम जिर्णम भोजनम जिर्णम गड़े सी कुछल है अब सब कुछ ही अधावत हो गया पिताश्री मामाजी फूफाजी और समस्त देवगंड आप सभी यहां आप सभी को मेरा प्रणाम प्रतीत होता है मुझे लोटने में बहुत विलंभ हो गया जिसके कारण माने चिंतित होकर आप सभी को यहां मुझे ढूनने भेज दिया किन्तो पिताश्री मैं तो पून रूप से कुशल हूँ हां उदर में थोड़ी सी पीड़ा आवश्य है किन्तो चिंता का कोई कारण नहीं मा कहां है पिताश्री गनेश मा क्या हुआ मा भईया मा को क्या हुआ है अनुज गनेश मा थो तुमें लेकर ही चिंति थी किन्तो अब तुम चिंता मत करो मा शिग्रे कुशल हो जाएंगी हां गनेश जी आप कुशल है इसी में माता की चिंता दूर होगी और वो समान नहीं हो जाएंगी पुत्रकनेश सुर्यदेव उचित कह रहे हैं तुम चिंता मत करो तुमें अहत देखकर तीवी पार्वती मुर्शित हो गई थी किन्तु अब जब तुम सकुशल हो तीवी पार्वती भी स्वस्थ हो जाएंगी मा देखिए न मा मैं पूर्ण रूप से कुशल हूं मा मुझे एक शमा कर दीचे मा मेरी कारण ही आपकी यवस्था हुई है मा की यवस्था मेरे कारण ही हुई है मात्र उप्टन के लेब से उन्होंने मुझे आकार दिया मुझ में प्राण का संचार किया मेरा अस्तित्व तो उन्हीं से है और मैंने क्या दिया उन्हें दुख पीड़ा और अश्रू कितनी बहर मेरे कारण रूदन करेंगी वो सभी की मान्यता तो ये है कि संदान माता पिता के लिए आशिरवात के समान होती है किन्तु मैं मैं तो सदा उनके कष्ट का कारण ही बनता हूँ कितना अयोग ये बुत्र हूँ मैं मा प्रि गनेश को देखी मा नेत्र खोलिये ओम नमाश्शिवाए ओम नमाश्षिवाए ओम नमाश्षिवाए पुत्र भॉम का तप तो और भी प्रचन डेवं उग्र होता जा रहा है कहीं इसके उग्र तपसे उत्पन्न उर्जा कैलाश पर कोई और संकत ना उत्पन्न कर दे ओम नमाशिवाई अरे गनेश में ऐसा क्या विशेश है मैं बनूगा महादेव का परम प्रिये पुत्र विवश्च कर दूँगा महादेव को कि वो मुझे अपने अति प्रिये पुत्र के रूप में सुईकार करें ऐसा कठोर तब करूँगा मैं गनेश जी आप स्वयम को दोश मत दीजिए इन सब का कारण आप नहीं मैं हूँ बस इतना दुस साहस कैसे किये आपने क्या समझते हैं आप स्वयम को आप मेरा उपहास करते रहे मैं शान्त रहा आप मुझ पर हसते रहे मैं शान्त रहा कितने विचित राकृती है ना आपकी विशाल काय गज का शीश और उदर मानो अन्न का भंडार हो किन्दू आप देखिए उस परिहास का परिणाव देखिए मा को इसलिए आप शान्त नहीं रहूंगा मैं मा के इस अवस्था के कारण आप है आप पुत्र गनेश नहीं पिता श्री मुझे एक शमा करती चिये किन्तु ये मेरे और चंद्रदेव के मध्य की बात है देखिए चंद्रदेव देखिए मा को देखिए जगत जन नहीं है वो आदी शक्ती है भयंकर क्रूर असुरों का शन भर में संहार करती है वो किन्तु उनका हिर्दे इतना कोमल है कि उपहास आपने मेरा किया और आहत वो हुई आपको लज्जा आनी चाहिए चंद्रदेव आज मेरी मा समस्त संसार की शक्ती की स्त्रोत जगत जननी माता पारवती एक साधारन अबला नारी के समान इस प्रकार मूर्चित पड़ी है और उनकी इस अवस्था का कारण कौन है आप आप है चंद्रदेव आप पुत्र गणिश शान्त हो जओ मामा जी आपकी बहन यहां मूर्चित पड़ी है और आप मुझे शान्त रहने के लिए क्या रहे है अरे पुत्र को साधारन कंकर से भी ठेस लगती है तो मा की हिर्दे पर आगहात होता है और यहां मेरी मा इस प्रकार चेतनाख होकर गिरी पड़ी है तो उनके हिर्दे को कैसा आगहात पहुचता होगा इसका अनुमान लगाना भी कठिन है और आपके रहे हैं मैं शान्त हो जाओ मामा जी पुत्र गणेश अन्यंतरित क्रोच से किसी भी समस्या का समधान प्राप नहीं होता समधान की चिंता नहीं है मुझे पिता श्री मुझे तो दंड देना है चंदर दे को अब आपको कठोर तन अवश्य प्राप्त होगा चंदर देव मेरी मा को कष्ट पहुचाने वाला जीवित नहीं रह सकता क्यों चंदर देव अब क्या हो आपको अब हसी नहीं आ रही आपको करिए ना अब मेरा उपहास करिए किन्तु अब इसका अफसर आपको नहीं प्राप्त होगा प्रकति के अन्यन्य भाग हैं प्रकति के संचान में उनका मुख्य योप्राप्त होगा उन्हें नस्त नहीं कर सकते तुम पुत्र अन्यथा प्रकति का संभून श्रिष्टी का संतुलन बिगड़ जाएगा नई पिता श्री भूलो अत्वा प्राध दोनों का दंड अवश्य प्राप्त होना चाहिए ये भी प्रकृति का ही नियम है प्रतम पूच्य कड़ेश्जी विखन हार्ता कड़ेश्जी क्षमा कर दीजे प्रभू प्रभूक्षमा करें प्रभूक्षमा कर दीजे प्रभू रुक जाओ अनुच गनेश चंद्रदेव ने मात्र परिहास किया था उन्हें क्या ग्यात था कि उनके उपहास का ये परिनाम होगा माँ अपनी मूर्चा से बाहर आईए अन्यता अनर्थ हो जाएगा माँ उठिये उठिये माँ माँ उठिये उठिये माँ उठिये अपनी मूर्चा से बाहर आईए माँ पुत्रकडेश! पुत्रकडेश! मा? आप कुशल है मा? इतनी दुष्चता क्यों करते हो तुम? मा? सदा मुझे कश देते रहते हो शांती पूर्वक एक स्थान पर नहीं बैठ सकते तुम? पिता श्री, किन्तु मा टहले तो आप नहीं भेजा था ना मुझे? बस! आप मुझे अपने कुटरकों से समझाने का प्रयास मत करो गणेश! और मैंने तुम्हें टहले का भेजा था? तुम्हें टहले ले जाने का सुझा कार्ती के का था? पुत्र कार्ती के? पुद्र. मैंने क्या किया मा में तो केवल उसे टहल ने ले गया था पुद्र. मा ने पुद्र. माा, मा. पुद्र. ख्रमा कि मारेई पुद्र. तुम क्या हसरे हो यहाँ? तुम तो अपने नाथ के साथ अपने प्रभु का ध्यान नहीं रख सकते थे तुम पुत्र मा, मा, मा पिता श्री रिये आप तो दूरी रहे नाथ सदा आप मेरे पुत्रों के मध्य आ जाते कदाचित अब गणेश जी और माता ने मेरी क्षमा याजना स्विखार कर ली ये तो मेरा सवभाग्य है मेरा पुत्र मेरा गणेश सर्वथा कुशल मा ओ मा जो समस्ट्रिष्टी का आधार है बला उसे कोई क्या शती पहुंचा सकता है मैं बहुत लज्जित हो माता किसके प्रभाव में आकर मुझसे ये अनूचित कारे हो गया माता मुझे क्षमा कीजिए मैं भविश्य में कभे भी किसी की भोजन को लेकर कुछ नहीं कहूंगा क्षमा कर दीजिए माता क्षमा कर दीजिए चंदरदेव सदस्मर्ण रखिए किसी के भी और विशेश रूप से किसी भी बालक के भोजन का परिहास कभी मत कीजिए ये ये क्या मा आपके शरीर में ये कंपन कैसा मैं भैभीत हो गई थी पुत्र एक माता अपनी संतान की रक्षा के लिए सीनी बंच संघर्ष करती है कि तो उसे इस अवस्था में अचेत देखकर पिखर पी जाती मैं तुम्हें अचेत इस अवस्था में देखकर तूट गई थी पुत्र अब कोई संकट शेष नहीं अब हमें लोटना चाहिए आप सबको कोटी कोटी धन्यवाद आप सभी ने मुझे क्षमा कर दिया क्या हो अपुत्र चलो मैंने चंद्रदेव को शमा कर दिया है किन्तु मा मैंने उन्हें ख्षमा नहीं किया है आपको कितना कष्ट दिया है उन्होंने चंद्रदेव मैं दंड स्वरूप आपके प्राण तो नहीं लूँगा किन्तु आपको पूर्ण रूप से ख्षमा भी नहीं करूँगा मैं आप देवता है आपको इतना दोश पूर्ण व्यभार नहीं करना चाहिए था पुत्र गणीश तनिक रुक जाओ आवेश में आकर कुछ भी मत कर बैटना गणीश चंद्रदेव आपका सौंदर्य जिसके कारण आपको सबसे सुन्दर और आकरशक देवता होने का इतना अभिमान है कि कि आप मेरे और मेरे गोलाकार उदर का उपहास कर बैठे अब वही सौंदर्य मेरे श्राप से कलंकित हो जाएगा आपके इस मनोहर रूप पर जिसकी भी द्रिष्टी पड़ेगी चंद्रदेव वह कलंकित हो जाएगा कलंकित हो जाएगा कलंकित हो जाएगा पुत्र गणेश यह कैसा अनर्द कर दिया तुमने मुझे ग्षमा करें पिताश्री जो मैंने किया वो सर्वता उचे थे मा जिन्होंने आपको कष्ट पहुचाया जिनके कारण आप पूर्चित अवस्था में गई थी उन चंद्रदेव को अब दंड प्राप्त हो चुका है अब लौट चलिए मा नारायन, ब्रह्मदेव, ये प्रत्म पूर्च गणेश जी ने ये कैसा श्राप दे दिया मुझे? चंद्रदेव, गणेश के श्राप के कारण, हम सभी आपको देख पाने में समर्थ हैं अब अब आपको ही कुछ करदेगा अब आपको ही कुछ करदेगा अब तो महादेव ने भी मुझे से मुख मोड लिया अब तो कोई मेरी सहायता नहीं कर सकता अब इस श्राप के प्रभाव से कभे मुक्त नहीं हो पाऊंगा कुमार कार्थिके कभे मुक्त नहीं हो पाऊंगा चंद्रदेव ने तो स्वयम को मेघों से ढख लिया है जिससे कोई भी भूल से भी उन्हें न देख सके किन्तो इससे तो रात्री अंदकार मही हो गई है यदि ऐसा ही रहा तो रात्री में कोई कुछ नहीं देख सकेगा ओम नम शिवाई ओम नम शिवाई पुत्र कनेश प्रणाम्मा शुभाशीश पुत्र प्रणाम भाईया प्रणाम गनेश पुत्र, कल रात्री जो भी हुआ उससे तुम्हारे प्रिताश्री अत्यन व्यतित व्यतित है? किन्तो क्यों मा? मैंने तो वही किया जो उचित था क्रोधा वेश में आकर तुमने चंद्रदेव को श्राप जो दे दिया मैंने चंद्रदेव को शाप दिया क्योंकि उन्होंने अपने कृत्य से आपको दुख पहुचाया मा क्या आपके पुत्र के द्वारा आपके सुक तुक का ध्यान रखना अनुचित है मा? मा आप चिंता मत केजिए मैं अभी जाके पिताश्री के समक्ष अपना पक्ष रख करूंके व्यथा दूर कर दूंगा ये कैसे विकट पर स्थिती उत्पन हो गई? किसी भी मा को ऐसी स्थिती का सामनक कभी नहीं करना चाहिए कि उसके कारण उसके पती और पुत्र के मध्य दुराव उत्पन हो जाए पुत्रकारतिके मुझे लगता है तुम्हें भी साथ चलना चाहिए मुझे आभास हो रहा है कि स्थिती बड़ी तनाव पूर्ण होने वाली जी उचित है मा पिता श्री नाथ ये क्या आपने तो अपने नेत्र भी नहीं खोले हमें देखा भी नहीं और हमें अन्देखा कर अपना मुख मोर लिया क्यों प्रभू ऐसा क्यों कि आपने पिता श्री क्या मुझसे कोई भूल होई है क्या आप इसलिए को पेता पिता श्री कि मैंने चंद्रदेव को दंडित किया भूल तो तुमसे हुई है गणेश अपने क्रोध में तुमने चंद्रमा प्रद्रिष्टी डानने वाले को कलंकित होने का श्राप्ति दिया और इसी कारण से अब मैं किसे को भी अपने दर्शन देने में असमार्थ हूँ क्योंकि चंद्रप्रति छाया रूप में मेरे शीष पर भी विराश्ते हैं इसलिए चो मेरे दर्शन करता है वो चंद्र के भी दर्शन करता है इसलिए अब मेरे दर्शन करने वाले चंद्र प्रद्रिष्टी डालने के कारण कलंकित हो जाएंगे इसलिए अब मैं किसी को भी अपने दर्शन करने की अनुबती नहीं दूँगा ना मेरे भाक्तों को, ना कार्थिके, ना गनेश, और ना तुम उमा, तुम भी नहीं चंद्रदेव को शाप देकर ये मैंने क्या नर्थिकर दिया नाथ, ये आप क्या कह रहें? आपके दर्शन करे बिना में जीवत कैसे रहोंगी? जैसे फ्रिक्ष का अपने जड़ के बिना, सरीता का अपने जल धारा के बिना, अर्था जीवन के आधार के बिना कोई अस्तित्व नहीं उसी प्रकार आप जो मेरे जीवन के आधार है, मेरे सर्वस्व हैं आप जिनके दर्शन से मेरे दिवस का आरंब होता है और मेरे दिवस का अंध होता है आप मेरे नाथ आप स्वेम कह रहे हैं कि आप पुझे दर्शन नहीं देंगे नाथ कनेश ने चंद्रदेव को जो शाप दीन उसका दर्णा पुझे क्यों दे रहे हैं उमा, जब तुम अपने पूत्र को अचेत आवस्था में देखका कुरोदा वेश बह रही थी, तब भी मैंने तुम्हें चंदरदेतों को शमा करने के लिए कहा था हम जगत पिता और जगत जन्नी हैं, और अपने कर्तवियों कर निर्भा करने हे तुम्हें अपने रिदे को कठोर कर, हमारा अपनी भावनाओं को भी तिलांजनी देना आवशक है यही बात मैं गणेश को समझाने का प्रियास कर रहा था, वो प्रथम पूज्य है उसका क्रोध में अपना नियंत्रन खोना, कदा भी स्विकार ये नहीं और अब, जब उसने मुझे अंसुना कर श्राप दे दिया, तो हमें भी उसका परिणाम तो स्थेहना ही पड़ेगा पिता श्री, पुत्र गणेश, अब तो तुम्हें ही अपने पिता को समझाना होगा कोई तो ऐसी युक्ति, कोई तो ऐसा मार्ग होगा, जिससे हम उनके दर्शन से बच्चित ना रहे पुत्र, उन्हें समझाओ, उन्हें शांत करो पुत्र पिता श्री, मुझे एक शमा कर दीजिए, मैंने क्रोधवश आपका अनुवाद नहीं सुना मुझे एक शमा कर दीजिए किन्तु ये भी सत्य है पिता श्री, कि चंद्रदेव को शाप देने में मैं तनिक भी दुखी नहीं हूँ आप जगत पिता है पिता श्री, और मा जगत जननी, ये भी सत्य है किन्तु ये भी सत्य है कि मेरे लिए अर्थात अपने पुत्र गणेश के लिए आप भी पिता है और मा मेरी माता और यदि कोई मेरी मा को पीड़ा पहुचाएगा, तो उससे मैं कदापी सहन नहीं करूँगा हाँ पिता श्री, ये सत्य है कि मुझे क्रोध आया था करन रखना चाहिए था, कदाचित मुझे चंद्रदेव को ख्षमा भी कर देना चाहिए था किन्तु अपनी मा का पुत्रू होने के नाते, जब अपनी मा को जो आदी शक्ति है उनके शरीर में मैंने कमपन देखा ये क्या मा? उन्हें भूमी पर असहाय मुर्चित देखा पीड़ा से उनका हिर्दय आगहात होते देखा उनके अश्रू देखे तो मैं स्वयम को कैसे रोगता पिता श्री? मा तो कभी भी किसी से अपनी पीड़ा नहीं कहती है बार-बार मेरे भाईया और अत्वा स्वयम आपके कारण उनके हिर्दय पर आगहात होते रहता है किन्तु वो निशब्द रहकर उन पीड़ाओं को सह लेती है क्या ये उच्छे थे पिता श्री? चंदरदेव को मैंने इसलिए शाप नहीं दिया क्योंकि उन्होंने मेरा उपहास किया वो तो मैं भूल चुका था पिता श्री मैंने उन्हें इसलिए शाप दिया क्योंकि उनके कृत्य से मेरी मा को अपारवेदना सहनी पड़ी वो टोट गई थी और इसलिए मुझे चंदरदेव को शाप देने का कोई पस्तावा नहीं है पिता श्री पुत्र गणेश अब एक और शब नहीं रुक जाओ पुत्र ये भावनाव के कैसे भवर में फस गई हूँ मैं कैसी स्थिती है एक और मेरा पुत्र जो मेरे प्रति अपना सने अपनी निष्ठा को व्यक्त कर रहा है और दूसरी ओर मेरे कर्टव्य निष्ठ पती जिनके लिए उनके दायत्व ही सर्वो परी है जो अपने परिवार को ही दंड़त कर हमें इस मरन करा रहे हैं कि अपार शक्ती होने के साथ साथ बड़े उत्तर दायत्व भी निभाने होते हैं आपके इस कथन का क्या अर्थ है उमा क्या मैं केवल कर्टव्यों से पंधा पती हूँ ये तो आपको भी ज्याद है कि मेरे लिए दायत्व सरोच्च है क्योंकि उनमें संपूर्ण श्रिष्टी का सभी चराचर जीवों की भलाई निहित है किन्तो आपका ये कहना कि मुझे अपनी परिवार की चिंता नहीं ये सर्वधानुचित है स्वामी यदि आप के लिए अपने परिवार का महत्व होता तो आप हमसे मुख क्यों बोड़ते ये ही समझाने का प्रियास कर रहा हूँ मैं मेरा आप से गनेश से कार्ति किसे विमुख होने का कारण है मैं अपने परिवार की रक्ष्या करना चाहता उसे कलंकित नहीं होने देना चाहता प्रभू, कनेश तो अभी एक बालक है इसलिए जो कुछ भी हुआ वो मेरे कारण हुआ कनेश का उसकी मा के प्रति स्ने के कारण हुआ है और एक बालक का उसके मा के प्रति स्ने कोई अपरात तो नहीं है प्रभू इसलिए प्रभु अपने परिवार को दंड़त मत कीजे अपने भक्तों को दंड़त मत कीजे ओ मा कल जो हुआ था वो गणेश के क्रोध के कारण हुआ था प्रथम पूछे देवता होने का दाई तु समझ नहों को से उसे समझ नहोगा कि उसके लिए व्यक्तिकत भावना को कोई स्थान नहीं उसका जीवन मात्र और मात्र जगत का ल्यान के लिए ही समझ पृत है और ये भी कि प्रतेक किरिया की प्रतिकिरिया होती है प्रतेक कर्म का परिणाम होता है उमा, गणेश मेरा पुत्र है, तो चंदरदेव ही तो मेरे पुत्र के ही समान है अपने पुत्रों के मध्ये भेदभाव नहीं कर सकता मैं उमा, मेरे पुत्र गणेश ने मेरे ही पुत्र चंदरदेव को श्राप दिया वही चंदर देव जो मेरी जटाओं में स्थित है और वही श्राप कभार उठाने के लिए मैं विवश हूँ मैं एक्षमा चाहता हूँ पिताश्री किन्तु आपके पुत्र चंदर नहीं मेरी माँ को ठेज पहुचाई उन्हें कष्ट दिया ये मैं कैसे स्वीकार करूँ पिताश्री कैसे स्वीकार करूँ आप ही बताईए जो एक पुत्र को लगा उसने किया मुझे एक्षमा करें पिताश्री मुझे एक्षमा करें गणेश कुछ भी सुनने और समझने को तैयार क्यों नहीं हो रहा है क्या कारण है कि पिताश्री के शब्द भी उसे प्रभावित करने में अक्षम हो रहे हैं मैं अक्षमा चाहता हूं पिताश्री किमतु आपके पुत्र चंडर ने ही मेरी मां को ठेश पहुचाई उन्हें कष्टि दिया ये में कैसे स्वीकार करून पिताश्री कैसे स्वीकार करूं आप भी बताईए जो एक पुत्र को लगा उसने किया मुझे एक्षमा करे पिता श्रीम गनेश कुछ भी सुनने और समझने को तयार क्यों नहीं हो रहा है कि पिता श्री के सब्द भी उसे प्रभावित करने में अक्शम हो रहा है भौम के क्रोध का ये अतिरे खुचित नहीं, यदि वो शान्त नहीं हुआ, तो उसके क्रोध का कोई दुश प्रभावस रिष्टी पर अवश्य होगा अगनी देव, अपका पूर वाभास सत्य का रूप लेकर हमारे समख शाही गे इतनी प्रसानुता, इतने आनंद के बाद, इतनी प्रतिकूल और इतनी दुगदाय घटना अंतथा घट ही गई किन्तु देवराज मैं ये समझने में आसमर्थ हूँ कि चंदरदेव को गनेश जी का उपहास करनी की क्या वशकता थी ये तो मैं भी समझ नहीं पा रहा हूँ कि इतनी बड़ी भूल के लिए मैं प्रिरीत कैसे हुआ आपके इस मनोहर रूप पर जिसकी भी द्रिष्टी पड़ेगी चंदरदेव वो कलंखित हो जाएगा डेवगन साफधान कनेश जी का श्राप स्मारण रहे चंदरदेव आप हाप और यहाँ तो मैं क्या करूँ इंदरदेव आप ही बताएं यह कैसी विडम बना है मैं भी तो एक देवता हूँ किन्तु अब प्रथम पोच्चे गणेश जी के श्राप उपरांत देवताओं के मद्ध मेरी उपस्थिती वांचित नहीं हाप ही बताएं क्या करूँ देवराज कहा जाओ मैं चंदरदेव मैं मैं आपकी पीड़ा समझ सकता किन्तो मुझे शमा कीजी इस विशे में मैं मैं आपको कोई भी सुझाव देने में असमर्थ हूँ अब हमसे सुझाव का क्या लाप चंदरदेव आपने तो पूरु में कोई विचार नहीं किया था ना आपको तो पूरु में विचार करना चाहिए था प्रतम पूज गणेश जी का पारवती नंदन गणेश जी का विग्न हर्ता गणेश जी के उपहस के पूरु कितिना अनुचित व्यवार था आपका चंद्रदेव भला कोई बालकों के भोजन का उपहास करता है चंद्रदेव हम सभी देवता विवश है हम यहाँ आपकी उपस्तिती स्विकार नहीं कर सकते क्योंकि आप परत्रिष्टी पढ़ने से हम सब कलंकित हो जाएंगे आपकी भूल के कारण हम पुना संकट में पड़ जाएं योचितने देवताओं मैं आपकी चंता समझता हूँ पूर्व में भी मेरे कारण प्रयाप्द अहित हुआ है कि तु मेरा विश्वास करे अग किसी का भी मेरे कारण अहित हो यह मैंने स्वयम को कैसे संकट में डाल दिया है जिनसे मुझे स्नेह है उन्ही के लिए अहितकर हो गया हूँ मैं स्वामी शीप यह आप क्या कर रहे हैं आपने मुझे दिखकर मुख क्यों मोड लिया स्वामी नहीं रोहेनी वहीं रुख जाईए मेरे निकट आने के भूल न करें मैं आपसे विदा लेने आया हूँ मुझे वहीं से विदा कीजिए नाथ आपकी शब्द मेरे मन में अने को आशकाय उद्पन्न कर रहे है आप बताईए ना मुझे क्या हुआ आए स्वामी मैं श्रापित हो गया हूँ रोहीनी मुझे मुझे बहुत बड़ी भूल हो गई जिसके परिणाम स्वरूप गणिश्ची ने मुझे श्राप दिया है आपके इस मनोहर रूप पर जिसकी भी द्रिष्टी पड़ेगी चन्रुदेश वो कलंकित हो जाएगा कलंकित हो जाएगा इसलिए मैं यहां से प्रस्थान कर रहा हूँ किन्तु स्वामी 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 कैसा अनर्टू क्या गणेश ये कैसा श्राप दे दिया तुमने चन्रदेश को भाईया आप मुझसे ही प्रश्ण कर रहे है किन्तु क्या मैं आपसे एक प्रश्ण पूछ सकता हूँ हाँ अनुच अवश्य पूछ सकते हूँ तो बताए भाईया यदि आप मेरे स्थान पर होते यदि आप मा को प्रत्वी पर अच्चेत अवस्था में देखते और आपको ये ग्यात होता कि उनकी इस अवस्था की कारण आप आपकी प्रती उनका अगाद इसने है आपके हिद की चिंदा है और उसी कारण हमारी मा को इतना अपार कश्ट हुआ है और जब आपको ग्यात होता कि उस अवस्था को उत्पन कराने वाला दोशी कौन है तो क्या आप उसे शमा कर देते बताईए मुझे क्या करते आप भहिया मेरी मा को कश्ट पहुँचाने वाले दोशी को मैं अवस्षे कठोर से कठोर जंड देता गनेश तक तो मैंने जो किया वो भी उचित थाना भहिया मैं सर्वथा निर्दोश हो तुम सर्वथा उचित कह रहे है हो गनेश किन्तु पिताश्री भी तो अनुचित नहीं कह रहे है उनका कथन भी तो सर्वथा उचित है वास्तविक्ता में उचित और अनुचित कुछ होता ही रही है ये तो परी स्थिती है जो दो मित्रों को, परी जुनों को, दो सकारात्मक शक्तियों को भी परस पर विरोधी बना देती है और अब तुम्हारे श्राब के प्रभाव से वो और भी कष्ट का कारण बनेंगे अपने परिवार के साथ साथ समस्त श्रिष्टी के अहित का कारण बनेंगे वो ये क्या हो गया अपने सौंदर्य के अहंकार के कारण मैं अपने समाज अपने परीजनों से परितेक्त हो गया हूँ आपके इस मनोहर रूप पर जिसकी भी द्रिष्टी पड़ेगी चंद्रदेव वो कलंकित हो जाएगा ये पुष्प मेरे कारण मुड़ जा गए सत्य है ये मेरी उपस्थिती का दुष्परभाव है नहीं नहीं जो कुछ भी मेरे समक्ष है विसब मेरे कारण ही कलंकित हो रहे है ये सर्वथा अनूचित है इतना बड़ा कलंक मैं स्वयम पर नहीं ले सकता नहीं ले सकता मैं अब तो मैं किसी को भी अपना मुख नहीं दिखा सकता क्यों क्यों किया मैंने ऐसा प्रतम पुझ्य विग्न हर्ता श्री गनेश के साथ ऐसा अनूचित आचरण क्यों किया मैंने अब अपने इस दोशपूरण आचरण के कारण मैं सभी के लिए अदशनिय, वणहीन और अत्यंतमलीन हो गया हूँ और अपनो ये क्या हो रहा है? ये कैसी काली बाचा रही है? ने! अब मैं किसी को अपना मुख्र नहीं दिखाऊंगा और ना ही किसी के कलंकित होने का कारण बनूंगा मैं सदा के लिए इस जलकुंड में छिप जाता हूँ और इसके भीतर? मुझे कोई देखने ही सकेगा हम आदें इसके नहीं तुप की इसबसे देखने ही बाउव जינ्रख आड़ स chill अगाव और अब आए आए, कव अगावा करना दी ए कार दाश critical 차 हुँआ आ अप चार दूर कहा रख उ regular में हुँआ आए 나눔 आए, घाल कार दो अए आए गरेश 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 अब समझ मैं तुम्हें क्या किया तुमने मैं मैं तो मा के साथ था पिता श्री मैंने कुछ भी तो नहीं किया है गरेश पिता श्री प्रतीद होता है चंद्रदेव अपना स्थान छोड़ कर कहीं और प्रस्थान कर गए हैं ये तो सर्वता उचित है अति उत्तम है भाईया पिता श्री अब चंद्रदेव के आपके शीश पर उपस्तित ना रहने से उनकी कान्दी खो देने से हम बिना कलंकित हुए आपकी दर्शन करने के लिए मुक्त है हमारी समस्या का समाधान तो स्वता ही हो गया हमारा परिवारब पुना कुशल है ये कनेश को क्या हुआ है सदा अन्य सभी की चिंता करने वाला मेरा पुत्र अचाना कितना कठोर केसे हो गया पुत्र जो तुम कर जोके हो सके प्रभाव के बारे में एक बार गहनता से मंधर लो जाओ पुत्र प्रमदेव माता सरस्वती कनेशी ने जो भी किया उसका कारण समस्ति हुँ मैं मेरे स्वामी चंद्रदेव ने भूलवश माता पार्वती को कष्ट पौचाया किन्तु स्वामी सभी की रिष्टी से हो जल हो गया अब दोने गय भी कई देवस गुजर चुकी है किसी को भी ज्याद नहीं है कि वो कहा है देवी रोहनी गणेश के लिए उसके माता पिता ही सर्वोच है तो गणेश जो अन्यथा निश्कपट और सरल और कोमल हिर्देबालक है अपनी माता को कष्ट में देखकर उसका क्रोध जागरित होना भी स्वाभाविक है प्रभू और स्रिष्टी की हितका कोई उपाय सो जाए प्रभू कोई उपाय सो जाए प्रभू क्या मैं अपने स्वाभाव की विप्रीत वास्तों में हट पर अड़ गया हूँ और ये जो मुझे बार बार क्रोध का अभास हो रहा है इसका कारण क्या है पिताश्री उचित कहते हैं मैंने ग्रोधावास में ही चंद्रदेव को शापित कर दिया किन्तु क्यों क्या कारण हो सकता है इसका अमना माशिवाइ ओना माशिवाइ यहां भौम के तपके कारण उसकी शरीर से उत्पन हुई उग्रो उर्जा में निरंतर विद्धी हो रहे है उसकी उग्रता भी पढ़ती जा रहे है पिता श्री मुझे समझ में आ गया है कि ये मेरे भीतर क्रोध स्वभाविक नहीं है आप देवादी देव महादेव हैं सभी का मार्ग दर्शन करते हैं आप आप ही मेरे इस क्रोध को शांत करने के लिए मेरी सहायता कीजिए पुत्र गणेशिक अंतर द्वन से जूज रहा है पुत्र कारतिके तुम जाओ उससे समवाद करो उसे उचित मार्ग दिखाओ उसे समझाओ की चंदर की उपस्तिति के बिना ब्रह्मान को क्या शती पहुँचेगी जाओ पुत्र जो आग गया पिताश्री अब भिक्रिपा कीजे प्रभू कोई कोई सुजाओ सुजाएदी देवी रोहनी ये संकट गणेश के चंदर देव को शाप देने के करण उत्पन हुआ है और यदि कोई ये संकट हर सकता है तो वो गणेश ही है कल ही कृष्ण पक्षी की चतुर्थी है आप वरत कर गणेश की पूजा करें गणेश को प्रसन करने का एक मात्र यही उपाए है धन्यवाद धन्यवाद प्रभू यही है देखा आनुच गणेश? चंदर देव की अनुपस्थिति के कारण ही संपूर्ण स्रिष्टी में ऐसी भयंकर उश्मता उत्पन्न हुई है हमें इसका कोई जा कोई निदान तो ढूनना ही होगा ना अनुच आओ अनुच गणेश, मेरे साथ पिताश्री के निकट चलो अब इस परिस्थिति से हमें मुक्त कराने का कोई उचित सुझाओ देकर वही हमारा मार्ग दर्शन कर सकते हैं अनुच हाँ भईया, मैं पिताश्री की शरण में जाऊंगा चंद्रदेव को ढूंडने के लिए मेरा मार्ग दर्शन करने का अनुरोध करूंगा इस संकर से मुक्ति का मार्ग चुब्रमदेव ने हमें बताया है उस पर अड़िक रहोंगी मैं अपार्श रधा और भक्ती से श्री गनेश जी की पूचा करूंगे मैं देवी रोहिनी प्रथम पूजे गनेश जी को प्रसंद करने हे थो हम सब देवता भी इस पूजा में आपके साथ सम्मिलित होंगे संकर तो बढ़ता ही जा रहा है देवराज इंद्र प्रिथ्वी की उश्मता तो बढ़ती ही जा रही है चंद्र देव की शीतलता का अभाव अब अपना प्रत्यक्ष प्रभाव दर्शा रहा है और इस्तिती और भी क्रमशा गंभीर होती जाएगी हमें प्रथम पूजे गनेश जी को शीकर प्रसंद करना होगा संकर तो बढ़ता ही जा रहा है देवराज इंद्र प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष प्रभाव दर्शा रहा है और इस्तिती और भी क्रमशा गंभीर होती जाएगी देवगन स्मरन रहे प्रहमदेव के दिये सुझाव अनुसार हम सब यहां प्रथम पूजे गनेश जी को प्रसंद करने हे तो उपस्तित होए इसलिए परस्तिती कितनी भी विकट क्यों न हो हमें अपनी पूरी श्रद्धा के साथ प्रथम पूजे गनेश जी की पूजा में ही लीन रहना होगा और किसी भी कारणवश अपनी एकागरता को कदापी भंग नहीं होने दिना प्रतीत होता है पुत्र कार्थिके ने पुत्र गनेश को स्थिती की गंभीरता से अवगत कराया है उसने जिससे समझ कर गनेश यहां आया मुझे विश्वास था वो अवश्य अपने पिता से मार्ग दर्शन लेने आएगा पिताश्री इस समस्या का समाधान ढूरने के लिए हमारा मार्ग दर्शन कीजिए पुत्र इस बात का संतोश है कि तुमने स्थिती की गंभीरता को स्विकार किया चंद्रमा ने तुम्हारा उपहास कर बहुत बड़ी भूल की जिससे तुम्हारी मा को कष्ट पहुँचा किन्तु अनियंत्रित ग्रोज से कभी किसी का दोश नहीं सुधर था कभी किसी का भला नहीं होता आप उचित कहते हैं चंद्रदेव के कारण बहुत कष्ट हुआ है मेरी मा को और देखा आपने किस प्रकार अपने दाइत्वों का पालन नहीं कर रहे हैं चंद्रदेव सर्व प्रथम उन्होंने मुझे और मेरी मा को पीड़ा पहुचाने का कार्य किया और अब इस प्रकार सभी की द्रिष्टी से ओचल होकर समस्त स्रिष्टी को कष्ट पोचा रहे हैं हाँ क्रोध आया मुझे अवश्य क्रोध आया और अवसर प्राप्त हुआ तो उन्हें पुना शापित करूँगा मैं कभी ख्षमा नहीं करूँगा चंद्रदेव को कभी नहीं गणेश पुत्र रुको रुको पुत्र गणेश इतना क्रोध पूर्ण विवहार क्यों कर रहा है ये ये हो क्या गया है गणेश को उमा अभी इसे जाने दीजिये अभी वो कुछ भी समझने के अवस्था में नहीं है समझ में तो मेरी भी नहीं आ रहा है पिताश्री की गणेश को ये हो क्या गया है अभी कुछ समय पूर्व ही तो मुझसे कह रहा था कि चंद्रदेव को लोटाने के लिए वो पिताश्री से मार्ग दर्शन लेगा फिर अचानक ये ये क्रोधा विश का क्या कारण है यदि मेरा पुत्र अपने क्रोध को अपने वश में नहीं कर पा रहा है तो अवश्य ही उसका कोई बड़ा कारण होगा क्योंकि अकारण क्रोध तो गणेश के स्वभाव में ही नहीं हाँ मा मैं आपसे पूर्णिता सैमत हूँ गणेश के स्वभाव से तो हम सभी भली भाती परिचित है फिर उसके उसके क्रोध का क्या मूल हो सकता है चंद्रदेव को मैंने इसलिए शाप नहीं दिया क्योंकि उन्होंने मेरा उपहास किया मैंने उन्हें इसलिए शाप दिया क्योंकि उनके कृत्य से मेरी मा को अपारवेदना सहनी पड़ी और इसलिए मुझे चंद्रदेव को शाप देने का कोई पस्तावा नहीं है पिता श्री पुत्र मैं, मैं हूँ उसके क्रोध के मूल में मैं उसकी मा नात, मैंने जब भी कणेश को किसी क्रोध अत्वा आहत में देखा तब मैं स्वयम पर किसी भी प्रकार का नियंत्रन रखने में असमर्थ हो गए मैं अपने क्रोधा वेश में सर्वता विनाश करने के लिए प्रेरट रहती ये सने एक मा का अपने पुत्र के प्रती जब मैं गणेश को पीडा में देख अपने क्रोध पर नियंत्रन खो सकती हूँ तो गणेश तो मातर एक बालक है हम उससे आत्म नियंत्रन की अपिक्षा क्यों कर रहे हैं नात ओ मा, क्योंकि ओ प्रतम पुझ गणेश है और मैं जगत जन्नी आदी शक्ती हूँ नात नात, आप इस संपून घटना क्रम पुत्र गणेश की द्रिष्टी से देखने में संकोच क्यों कर रहे हैं नात नात आप ये क्यों नहीं समझ रहा चाते कि गणेश का क्रोद उसकी मा के रक्षक के भाव का ही परेणा में आज जब गणेश अपना मत आपके समक्ष रखने आया तो आपने कहा कि चंद्रदेश से जो कुछ भी हुआ उसके परेणाम से वो अनभिग न है तो क्या ये कहना अनूचत है कि गणेश ने जो कुछ भी किया उसके परिणाम से वो भी अन्भेग्य थे आपका जुकाव आपके एक पुत्र की ओर ही क्यों है आपको गणेश को समझने का भी प्रयास करना चाहिए ये मत भूलिये नात जब हमारे तथाकतित पुत्र चंद्रदेव ने मेरे रिदे को आहत किया तब गणेश ने ही मेरा बचाव किया आपको क्या ये स्पष्ट नहीं है नात उमा ब्रहमान को संतुलन में लाना मेरा करतव्वे है जो गणेश के कृते के कारण संकट्वे है नहीं नात श्रिष्टी का संतुलन संकट में अवश्य है किन्तु गडेश और चंद्रदेव दोनों के कृत्यों के कारे नात, मेरी विंती है अपस जो उचित है वही कीजी उसी से गडेश का क्रोध पिशान्त होगा देवी रोहिनी, इंद्रदेव ब्रह्मदेव ने हमें चंद्रदेव और इस श्रिष्टी की रक्षा ही तो एक अंतिम उपाय के रूप में इस पूजा का सुझाव दिया है किन्तु ये सुझाव देते समय उनके मन में भी संशय था कि क्या किसी भी तरह प्रतम पूजी गनेश जी का क्रोध शान्त होगा? होगा, अवश्य होगा क्यों नहीं होगा? क्या कारण है कि आप इसमें इतना संदेव व्यक्त कर रहे है सुरिष्टी? मुझे इसमें तनिक भी संदे नहीं कि इस पूजा से गनेश का क्रोध शान्त होगा और महादेव, पुत्र कार्तिके और स्वेम मैं भी इस पूजा को सफल बनाने हेतू इसमें भाग लेंगे और फिर हम सभी एक जुट होकर प्रतम पूजी की पूजा कर उन्हें प्रसन्न करेंगे ओमा का सुझाव कि जो उचित है वही मुझे करना चाहिए वो मैंने स्विकार किया और उचित यह है कि हमें गनेश को उसका श्राप लोटाने के लिए विवश करने के स्थान पर उसे शान्त करने का प्रयास करना चाहिए क्योंकि अपनी दृष्टी कोण में उसने जो किया अपनी मा के लिए किया और जो उचित है इस पूजा के लिए हम सभी को वरत संकल्ब धारण कर गनेश की पार्थिव श्री विग्रा की रचना करनी होगी और इस पूजा का संपूण विधी विधान मैं आपको बताऊंगी और इस प्रकार हम सब एक जुठ होकर पूण भग्दी से कनेश की पूजा करेंगी मैं चंद्रदेव की अर्धांगे नी रोही नी क्रिश्न पक्ष के चथूर्ती के दिवस इस रत का संकल्प लेती हूँ मैं देवराज एंद्र प्रथम पूज गनेश जी का क्रोध शांत करने और श्रिष्टी की रक्षा करने हैं तू समस्त देवताओं के साथ इस पूजा का संकल्प लेता अम नमाश शेवाई अम नमाश शेवाई प्रथी तो अब भुश्मता की ऐसी पराकाश्टा की ओर जा रही है कि ये मिट्टी भी अपने लगी है सभी देवगन कितनी निष्टा और समर्पन सी इस पूजा के लिए प्रस्तुत है मुझे विश्वास है हम सभी अपनी भक्ती से गनेश जी को प्रसंद करने में अवश्य सफल होंगी बल और बुद्धि से सिंदूरा संभारा यल्यान कारे तो प्रथम पूच देवा जै गनेश जै गनेश जै गनेश देवा माका जाती पारबती पितना ना देवा जै गनेश जै गनेश जै गनेश देवा पिताश्री देखिए गनेश का पार्थे स्वरूप और थात उसकी मूर्थी की रचना हो गई है अब तो मातरों उसके नेत्र ही गडने शेष है मेरे पुथ्र के नेत्र में स्वैम गड़ूँगी एक मा जो अपने पुत्र के नेत्रों में अपने ले अपार प्रेम देखती वो भला उन नेत्रों को कैसे भूल सकती उसकी छवी तो एक मा के रिदय में सदेव के लिए अंकित हो जाती हुआ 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 है हुआ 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 है महादेव महता पार्वती हमें आशीश्ती जी कि हम आपकी पुत्र श्री विग्नहर्ता गनीजी की पूचा का शुभारम करें और इसकी फल स्वरों हम अपनी मनुरत में सफल हुआ उच्य था देवी रोही ने मैं सिंदूर से गनेश का दिलक करते हुआ सिंदू जो सर्वादिक प्रियल है मेरे पुत्र गनेश को जै देवु, जै देवु, जै देवु, जै देवु, जै देवु शेंदोर लाला चडायो अच्चा कचमुफट्थो दोंधिल लाल बिराज्डे स्वफघवु नी हरको मत लिए खुड़लत्टूस आइ सुखरवायो मैवां कहिए न जाये लाविनू पदो देवी रोहिनी अब ये लाल पुष्प गणेश को समर्पित कीजिए उसी से गणेश की प्रान प्रतिष्ठा भी होगी आप गणेश की प्रतिष्ठा भी होगी आप गणेश की प्रतिष्ठा भी होगी मुझ मंदिर पागन हो जाए मुझ में सारी प्यान पर मेरी गणपती पेला पार कर ओंग जानना ओ गजानना ओ गजानना ओ गजानना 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 लिएए सिष्की सचाई है, जन जन की कलीक इनाई है सुखदुख में कुनी सहायक हो विद देशते दि बिनायक हो मेरे जय जय कार गजो, तेरी पत मेरा कुछ आसान करो मेरे गज़ पती पेर आपार करो ओ गजानना, ओ गजानना ओ गजानना, ओ गजानना ओ गजानना, ओ गजानना ओ गजानना जंद्रदेव के शीतल प्रभाव के अभाव से यहां कहलाज भी प्रभावित हो रहा है सबस्त वातावरान में ऐसी उश्पता का संचार हो रहा है कि यहां के हिम तक पिखल रही है ओ अट्रदेश की करपा से ही हमारी और समस्थार की सुरक्षा नहीं था ओम्गांगणपत ये नमा ओम्गांगणपत अब तक हमारी पुकार सुनी ही नहीं चंद्रदेव की शीतलता तो मेरी उश्मता को संतुलित करती है किन्तो अब उनकी शीतल किर्णों के अभाव में मेरा ताप तो बढ़ता ही जा रहा है ओम्गणपत ये नमा ओम्गणपत ये नमा चंद्रदेव के अद्रिश्य होने से उत्पन्न संकट महा संकट में परिवर्तित हो उसके पूर्व गणेश को चंद्रदेव के प्रती अपने क्रोध को शांत कर उन्हें किसी भी युक्ति से लोटाना ही होगा अन्यथा शिष्टे नस्ट हो जाएगी अम नमा शिवाई अम नम शिवाई अम नमा शिवाई अम नमा शिवाई करनेश जी ने तो हमें अभी भी तर्शन नहीं थी, तो क्या सूरेदेव का संख्षा उचे था? कहीं करनेश जी का ख्रोध हमारी इस भूजा से भी शाल्थना हुआ तो चॉए नहीं अम ऱचयाइड का स norma हुआ अम नहीं को घड़कants on जंद्रमा की अनुपस्ति थी अर्थाज श्रिष्टिक आसन तुले थोकार पूर्ण रूप से विनाश अब केवल कनेश जी ही हमें संकट से उभार सकते हैं पुझे पूर्ण विश्वास कि मेरा पुत्र गणेश हमारी प्रात्ता अवश्य सुनेगा वो शीखर हमें दर्शन देगा प्रणाम महागनादी कल्यान भवा देवी पारवती मुझे आपकी चिंता का भान है प्रभू गणेश का क्रोध ही है मेरी चिंता का कारव वो शांत क्यों नहीं हो रहा है ये तो गणेश का स्वभाव नहीं कि वो संपूर्ट विधी विधान से की जाने वाली पूजा का सम्मान न करे क्या हमसे पूजा करने में कोई भूल हुई है प्रभू अब तो आप ही हमारा माट दंशन कीजिए श्री महागन पती जी आप सभी से पूजा में कोई भूल चुक नहीं हुई है देवी पारवती महादेव किन्तु मेरा एक सुझाव है आप गणेश के श्री विग्रह को दुर्वा समर्पित कीजिए दुर्वा? दुर्वा क्यों श्री महागन पती जी? उचित समय आने पर आप सभी को इसका भी ज्यान हो जाएगा कि दुर्वा गणेश को इतनी प्यारी क्यों है? दुर्वा? मैं अभी दुर्वा प्रस्चुत करता हूं मा उचित है पुत्र अम नमख शिवाए अम नमख शिवाए अम नमख शिवाए ओम नम शिवाई ओम गंगानपत्ये नम गंगानपत्ये नम गंगानपत्ये नम हाँ ओम नम शिवाई पिता श्री, मा, भाईया और समस्त देवगण मेरी पूजा में लीन है और यहां मैं अपनी पूजा में व्यस्त हूँ नहीं, मेरा कर्तव्य और दायत्व तो जगत कल्यान की प्रती है मैं अभी जाकर देवताओं की साहता के लिए प्रस्तोत होता हूँ भाईया, पिता श्री, मा, इनको मैं कदापी निराश नहीं कर सकता मेरे क्रोध के कारण पूर्व में भी बहुत हानी पहुँच चुकी है इसलिए अब अपने क्रोध को त्यागूंगा मैं अब अपना दायत्व निभाने में कोई अवरोध नहीं आने दूंगा मैं देवताओं की प्रार्थना सुनकर उनका सहायक बनूंगा मैं ओम नमाश्शिवाज कहां मेरे प्रभू महादेव उनके पुत्र देव सेनापती कुमार कार्थिके और प्रथम पूछ गणेश जी और कहां तुम ओम नमाश्शिवाज ओम नमाशिवाई कितने विचितराकृती है ना आपकी खंब जैसे हाथ पाऊं विशाल काय गज का शीश और उदर मानो अन्न का भंडार हो देवताओं का क्या है वो तो मात्र चंद्रदेव को शाप पुक्त कराने का अनुरोध करेंगे मुझसे क्योंकि वो भी देवता है किन्तो यदि चंद्रदेव ने उनमें से किसी की भी पतनी अत्वा माता को अपमानित किया होता तो क्या वो उने शमा कर देते नहीं, कदापी नहीं तो मैं उन्हें क्योंक्षंबा करूँ क्योंक्षंबा करूँ मैं उन्हें अरे! मैंने पूजा मध्ये में ही छोड़ दी ओम नम शिवाई ओम नम शिवाई ओम नम शिवाई ओम जोजित है वो मैं करूँ इसकी प्रेणा आपने ही मुझे दी थी किन्तु अब समय आ गया है कि आप भी वो कीजिये जोजित है क्योंकि यदि अब आपने ऐसा नहीं किया तो हमारी श्रिष्टी की रक्षा का हमारा तैतो निरर्थक हो जाएगा क्योंकि कुछ भी शेष नहीं रहेगा सब कुछ नश्थ हो चुका होगा रक्षा है तो कुछ भी शेष नहीं रहेगा ओम गर्ण गर्ण पते नहमा ओम नाम शेवाई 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 माता तो अत्त्त क्लोधित प्रतीत हो रहे हैं और पीतर गणेश ये भी कुपित अवस्था में है उतला जी अब वे दोनों एक दूसरे के समख छोंगे तो ग्याद नहीं इसका क्या परणाम होगा ओम नाम शेवाई ओम नाम शेवाई ओम नाम शेवाई पुत्र गणेश मा मा क्या हुआ मा आप इतने तनाव में क्यों प्रतीत हो रही है पुत्र ये हो क्या रहा है क्या हुआ है तुम्हें तुम क्या कर रहे हो पुत्र मुझे क्या होगा मा मैं तो पिताश्री की पूजा कर रहा हूँ पुत्र सभी देवताओं में सबसे उदार हो तुम सबसे दयालू हो फिर इस पार इतना हट क्यों इतने कठोर क्यों हो रहे हो तुम चंद्रदेव को उचत सीख दे चुके हो तुम ऐसी सीख चो उन सभी को सदैव स्मरण रहेगी चो बालकों के भूजन पर व्यंक करते हैं बालकों को भूजन के प्रतिरुची पर कुद्रिश्टी डालने के लिए प्रिले थो फिर भी अपने ख्रोट पर क्यों टिके हो तो मा चंद्रदेव को दंडित करने का कारण तो आप है उन्होंने आपको कश्ट देने का अपराद किया था तो क्या ऐसा करके तुम्हें मेरे प्रति अपने स्ने को प्रमाणित करने की आवश्रक्ता है पुद्र नहीं मा तो फिर क्या तुम प्रतिशोत की भावना से प्रेड़ थो क्या प्रतिशोत की भावना आसुरी भावना नहीं मैं मैं मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा मैं क्या पुद्र क्या तुम्हें इसका तनिक पी आभास है कि दीवी रोहीनी कितने कश्ट में क्या तुम्हें उनकी प्रात्ता का स्वर सुनाई नहीं देरा पुत्र? जब तुम्हारे पिता श्री और मैं एक दूसरे से विलग हुए थे तो तुमने कितना अथक प्रयास किया था हम दोनों को एक साथ लाने के लिए उसी प्रकार अब देवी रोहीनी चंद्रदेव से विलग होई है तो क्या तुम उनकी पीड़ा की कलपना भी नहीं कर पा रहे हूँ पुत्र? क्या तुम ये भी देख पाने में असमर्थ हो? कि स्वयम जगत पिता महादेव तुम्हारे पिता तुम्हारी पूजा कर रहे है क्या तुम इससे भी प्रभावित नहीं पुत्र? नहीं मा मैं अत्यंद प्रभावित हूँ किंतो क्या पुत्र? जिस मा के लिए तुमने स्वयम चंद्रदेव को दंड़त किया वो तुम्हारी प्रात्ना कर, तुम्हारी गुहार लगा रही है। तब भी तुम इतने कठोर बने हुए हो, चंद देव को शमा करने में असमर्थ हूँ। नहीं मा, मैं उन्हें शमा करना तो चाहता हूँ, किंदू। तुम्हारी शमा शीर्ता के कारेंगी पुत्र, तुम प्रथम पूज्य के पत पर स्थापित हुए। मेरा विश्वास कीजिये मा, मैं उन्हें एक शमा करना चाहता हूँ, किंदू अकस्मात मैं पुना आविशित हो जाता हूँ। तुमने और तुम्हारी पिताश्री ने मुझे विकट स्थिती में डाल दिया है। तुम्हारे पक्ष में, मैंने उनसे जो भी कहा, उसे स्विकार कर उन्होंने वही किया जो उचित है। तुम्हारी प्रात्ना कर रहे हैं हो पुत्र, इसलिए अब तुम भी वही करो पुत्र, जो उचित है। क्योंकि तुम्हारे क्रिट से तुम किसी का दोश नहीं सुधा रहे है। अपी तुम्हारे हट से सबको पीड़ा पहुच रही है। सब पूट श्रिष्टी संकट में आ रही है जो मैं कदापी होने नहीं दूगी पुत्र मा, स्रिष्टी को तो मैं भी संकट में नहीं डालना चाहता हूं मैंने सभी की प्रार्थनाई सुनी थी और मैं वहाँ प्रकट भी होने जा रहा था किन्तु फिर ग्याद नहीं, अकस्मात कैसे क्रोध का एक प्रवाहुत पन्न हुआ मेरे भीतर और मैं पुना क्रोधा वेश में बह गया मा क्रोध के उन्माद से मुक्त होना तुम्हें सीखना होगा पुत्र जब भी क्रोधा है, उसका दमन करना होगा क्योंकि जब भी तुम्हें क्रोध प्रभावित करेगा, अपनी तर्क शक्ती से उस पर विचार करो पुत्र अपने भीतर के क्रोध का अवलोकन करो पुत्र तो जैसे स्या मेग, वर्षा के उपराद स्वता मिढ जाता है और आकाश में धवल प्रकाश उत्पन होता है वैसे ही तुम्हारा भी क्रोध मिढ चाए का पुत्र आओ, चलो पुत्र पुत्र च्टैसी एग आमना शिवाय आमना शिवाय आमना शिवाय क्रोध के उन्माद से मुक्त होना तुम्हें सीखना होगा पुत्ति जब भी क्रोध आये उसका दमन करना होगा मैं पुना क्रोधित हो रहा हूँ किन्तो इस क्रोध का कोई लाब नहीं वो कारण समावत हो चुका है वो परिस्थिती बीच चुकी है तो क्या अभी मेरा क्रोधित होना उचित है इस प्रश्ण का उत्तर तो स्पष्ट है नहीं गणीश क्या हो अब यहां खड़े हस क्यों रहे हो ग्यात नहीं मा मुझे पुना क्रोध का अनुभव हुआ फिर मेरे मन में आपके शब्द कौंद है फिर मैं शान्त हो गया किसी स्याह मेग की समान आओ गणीश चलो आओ आओ अम गंगापते लम्हा अम गंगापते लम्हा आओ मैं आप सभी की पूजा से प्रसंद हुआ तर्थम पूजे गनेशी, ठाप सभी के विगन हर्थे, ठाप को हमारे और समस्त संसार के संकट हरने ही होगे, हरने ही होगे प्रपूँ गनेशी, आपने जो मेरी स्वामी चंद्रदेव को शाप दिया है, उसे निरस करने की क्रिपा कीजी मैं क्षमा चाहता हूँ, किन्तु ऐसा करना तो मेरे लिए भी संभव नहीं देवराजिंद्र, ये तो आपको भी बली भाती ग्यात है, कि एक बार जो शाप दिया जाता है, उसे पूल रूप से निरस्त नहीं किया जा सकता किन्तु गणेश इस समस्या का कोई समाधान तो होगा, कोई तो युक्ती होगी जिससे तुम्हें संकट को दूर कर सकते हो हाँ गनीशी, मुझे विश्वास है, आप कोई न कोई हल अवेश्चे ढूल लेगे आप सर्वता उचित कहती है माता, शर्नागत की रक्षा करना तो भगवान का कर्तव यह है शाप तो लोटाया नहीं जा सकता, किन्तु मैं उसकी प्रभाव को कम कर सकता हूँ चंद्रदेव! गणेश जी पुने पुकार रहे हैं, किन्तो नहीं, मैं यहीं छिपा रहूंगा, कदाचित वो वहाँ बुलाकर मुझे और धंडित ना कर दें चंद्रदेव, आप जहां भी है, वहाँ से बाहर आएए, मैं आपको आश्वस्त करता हूँ, आपके प्रतिय मेरा क्रोध शान्त हो चुका है गणेश जी मुझे से क्रोधित थे, क्या, क्या उन्हींने मुझे एक्षमा कर दिया? चंद्रदेव, चंद्रदेव कहां है आप? आप हमारे समक्ष प्रकत क्यों नहीं हो रहें? आप सब यहाँ एक अत्रत हैं, किन्तु आप अपनी दृष्टी मुझ पर ना डालें अन्य था आप सब कलंकित हो जाएंगे, ना डालें अपनी दृष्टी मुझ पर उठिये चंद्रदेव चंद्रदेव, मैं महादेव और पार्वती नंदन गणेश आपको अपने दिये गए शाप से, आंशिक रूप से मुग्द करता हूँ चंद्रदेव अब संसार के लिए पुना दर्शनी हो जाएंगे और अब उन पर दृष्टी डालने के परिणाम स्वरूप किसी को भी कलंकित नहीं होना पड़ेगा किन्तु मात्र एक तिथी को छोड़कर और वो तिथी होगी भात्रपत माह के शुक्ल पक्ष की चतुर थी अर्थात मेरा जन्म दिवस मात्र उसी तिथी पर जो भी चंद्र का दर्शन करेंगे उन्हें मेरे शाप के कारण कलंक का सामना करना होगा कि अर्शन करना है मुझे क्षमा करें प्रफु, मैं अत्यांत अहंकारी हो गया था चंद्रदेव, मुझे भी स्वयम से प्रेम है किन्तु अपनी सराहना करना और स्वयम पर गर्व करने में एक बहुत छोटा सा भेद है और वो भेद है, एहंकार मैं समझ गया प्रफु, अब मैं इस प्रकार के भूल कदा भी नहीं करूँगा, मुझे क्षमा करें आपका कल्यान हो चंद्रदेव आज क्रिश्न पक्ष की चतुर्थी है, मैं इस तिथी को भी स्वयम से जोडता हूँ आज की ये तिथी संकष्टी चतुर्थी के नाम से भी विख्यात होगी और इस तिथी पर जो भी भक्त व्रत धारन कर मेरी पूजा करेंगे और रात्री में चंद्र को जल का अर्ग देकर पूजा संपन्न करेंगे मैं उनके सभी संकट हरूँगा, उनके सभी दुख्दूर करूँगा स्मरन रहे, संकष्टी चतुर्थी का ये व्रत और पूजा चंद्र के दर्शन कर उनकी आर्थी के उपरांती संपन्न होंगे धन्यवाद गनेश ची मैं गृतार्थ हुआ प्रभू आपने ना केवल मुझे श्राप मुक्त किया अपी तु अपने साथ साथ उजनिया बना दिया आपकी जै हो प्रभू आपकी जै हो मैं गणेश संसार के लिए आज ये विधान करता हूँ कि मेरा जन्म दिवस भाद्रपत की शुक्ल चतुर्थी अर्थाथ गणेश चतुर्थी को जो भी मेरी पूजा करेगा मैं अपनी पूजा की परिणाम स्वरूप भक्तों को वर प्रदान करूँगा और क्रिश्न पक्ष की चतुर्थी अर्थाथ संकष्टी चतुर्थी की पूजा के फल स्वरूप मैं उनके संकठ हरूँगा और हाँ संकष्टी चतुर्थी की पूजा है तो चंद्र की भी पूजा आनिवार्य होगी ओम्भूर्भुवस्वः अम्रितांगाय विद्महे तलारूपाय धीमही तन्नो सोमो प्रचो दयार तदिशंक तुछारांब। शीरो दार्नव संभवं नमामिशशिनं सोमं शंभोर्मुकटं भूशनं ओम्श्रांग श्रीम्श्रोंग सहचंद्रमसे नमहा ओम नम्रितांग, क्वे तक केंवarina सहिततरार तक बार्लामस मुव् तो अम्रितांग, क्वे अम्रितांग, क्वे ध Alrightyoqu', शर्बून्द है ओम नम्रितांग, क्वें दिस अ気नष्ब तक अहर रत्र थच हा這個ります ओम नमख शिवाई ओम नमख शिवाई ओम नमख शिवाई मेरी तुच्छा पर यह शेतलता का अनुभब क्यों कर रहा हूं मैं मेरा और मेरे तब का परभाव शीन पर रहा है चिंद्र देव भी पुना आकाश में इस्थापित हो गए है पुत्र भौम तुम्हारी तपस्या से उत्पने ताप के कारण मुझे आपार चिंदा हो रही थी क्योंकि उस ताप को सहना मेरे लिए भी कठिन हो रहा था वही तो मेरे तब का उद्देश थामाता मैं इतना ताप इतनी उश्मता उत्पन करना चाहता था जिससे महादेवी प्रभावित हो यहां आकर मुझे दर्शन देने के लिए विवश हो जाए किन्तु मेरा तब व्यर्थ क्यों हो गया ताप के स्थान पर मैं शीतलता का अनुभाव क्यों कर रहा हूं वो इसलिए संभाव हुआ पुत्र क्योंकि प्रथम पूचे गणेश चीने चंद्रदेव पर कृपा कर उनेक शमा कर आंशिक रूप से श्राप मुक्त कर दिया गणेश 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 एक बार पुना गणेश ने मेरी योजना को नश्ट कर दिया ये गणेश मेरे मार्ग की बाधा बनता जा रहा है मुझे जिगरी इसका कोई उच्चुत उपाए करना होगा पिता श्री मुझे ख्षमा कर दीजिए मैं अपने क्रोध को नियंत्रन करने के स्थान पर उसी की वश में आता रहा जिसके परिणाम स्वरूप मैंने आपको भी धुख पहुचाया पिता श्री अपने इस पुत्र को ख्षमा कर दीजिए आप गणेश कभी कभी सिद माहत्मा भी अपने क्रोध की भाव में बह जाते हैं किन्तु मुझे बहुत प्रसन्नता है कि तुम्हारा क्रोध दूर हो चुका है और सब यथावत हो गया अवश्य पिता श्री इसके लिए भी आपको कोटी कोटी धन्यवाद आपने मेरा मार्ग दर्शन किया मुझे इस क्रोधा वस्था से निकालने है तुम्हा और भहिया के साथ मेरी प्रार्थना की और जिसके परिणाम स्वरू भी मुझे इस समस्या का समाधान सुझा पिता अब चाही परिस्थिती कुछ भी हो मैं अपने क्रोध को स्वयम पर कदा पिहावी नहीं होने दूंगा ओम नमस्षवाइ आप सम्झे परिस्थिती के अवाइए अब तुम्हाइए प्रुम्हाइए खर्षव प्रुम्हाइए और इस स्वरू एक साधारन नजाद है साही एक शक्तिशाली से भीड़ रहा है। आज चरिये हैं। देखता हूं सिंह और साही का ये युद्ध कितने समय तक चलता है। गोर आश्चर ये एक छोटे से तुछ जिव ने सिंह जैसे विक्राल भयानक जिव को आहत कर दिया। जो मैं देख रहा हूं। वो कोई माया है या फिर सत्ति भी है। ये रहस्य ग्यात होना ही चाहिए। वोँ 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 वो वोँ वोँ अद्भूत सिंग के उदर कुचीर कर उसका अंत करने वाले कौन हो तुम? कोई साधरन साही नहीं हो सकते तुम अपना वास्तविक स्वरू प्रकट करो देखा गणेश अब पुन है सब कुछ इतना सुन्दर प्रतीत हो रहा है है न? नहीं भाईया अभी एक और संकट शेश है संकट? अब कैसा संकट गणेश? मेरा उदर संकट में है भाईया मेरा इतना सुन्दर उदर धीरे धीरे भोजन से रिक्त होकर कम होता जा रहा है इस संकट से निवारण है तु मुझे शेगर जाकर भोजन करना चाहिए हाँ हाँ ये तो वास्तव में बहुत ही बड़ा संकट है गणेश तुम्हारा उदर संकट में है अरे अरे इस से बड़ा संकट भला कोई हो सकता है प्रणाम असुर गुरु शुक्राचारिये मैं हूं साही असुर दुर्बुध्धी असुर हो तुम्ह ये कैसे संभव है जहां तक मुझे ग्यात है देवी कौशिकी देवी काली और देवी चंड मारी ने जब शुम्ह निशुम्ह के साथ युद्ध किया था तो उसके साथ सारे असुर भी मारें गया जे फिर तुम कहां से प्रकट हो गया उस विनाशकरी युद्ध में सभी असुनों का वद नहीं हुआ असुर गुरु उस युद्ध में एक असुर शेष रह गया और वो असुर मैं हूँ प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यक्ता क्या है मैं आपके शमक्ष उपस्थित हूँ अन्य सभी असुरों का असुर सेनापतियों का यहां तक कि शुंग और निशुंद का वद क्या देवी कौशी कही एवं अन्य देवियों ने किन्तु मेरे प्राण तब भी सुरक्षित रहे गए और उस असुर शवों से पटे युद्धिस्धल में मेरे गर्विवति पत्नी मुझे ढूडती हुई वहां पहुँच गई कहा है आप स्वामी आप कहा है स्वामी स्वामी आप कहा है मेरे स्वामी मेरे स्वामी मुझे क्या था आप अब शही जीविध होगे स्वामी और आप, आप चीवित है प्रियर, रोधन करने की कोई आउशकता नहीं मैं, मैं चीवित हूँ किन्तु तुम इस अवस्था में यहाँ असुरों का वीशन संहार देखने के लिए हमारी परजय का ऐसा भयानक परिणाम देखने के लिए क्यों आयो असुर महलाइक शुम्ब ने हमें विजय का विश्वास दिलाया था किन्तु, किन्तु हुआ क्या असुरों का ऐसा भीशन सर्वनाश असुर समुदाई नष्ट हो चुका है प्रियर मेरे सिवा वो ही असुर शेष नहीं रहा नहीं स्वामी, नहीं अभी असुरों का समुदाई नष्ट नहीं हुआ है, आप जो जीविद हैं किन्तु मैं अकेला क्या करूँगा प्रियर एक शत्विक्षत आहत और एक अकेले असुर में भला कितना सामर्थ हो सकता है आप स्वयम को अकेला मानने की भूल कर रहे हैं स्वामी आप कदापी अकेले नहीं है इस भयंकर युद्ध में जहां बड़े बड़े पराक्रमी असुर युद्धा मृत्यों को प्राप्थ हुए उसमें केवल आप शेश रहें ये तो कोई संयोग नहीं अवश्य ही इसके पीछे कोई बढ़ा कारण है प्रतिशोध प्रतिशोध स्वामी असुरों के संहार का प्रतिशोध जो आपको उन दुस्त देवताओं से लेना है जो कार्य शुम और निशुम नहीं कर सके वो कार्य अब आप और आपका पुत्र करेगा स्वामी आपका पुत्रों और आप करेंगे नहीं प्रिये, नहीं, नहीं असुनों के समूल नाश के बाद भी मेरी पतनी ने हमारे शिशु को जन दिया कदाचित अब यही शिशु देखाओं के साथ युद्ध में मेरा सहायक सित्र होगा मेरी पतनी तुम्हारी मापरी ही ने तुम्हें संसार में समय से पूर्फ लाने के लिए अपना जीवन मिछावच कर दिया और अब असुरों के वंश को देवता और असुरों के मधर शत्रुता को हम दोनों मिंकर जीवित रखेंगे किन्तु तुम तो यहां अकेले हो तुम्हारा पुत्र कहा है असुरों मेरी पतनी ब्रीही के इच्छा के अनुसार मेरा पुत्र ग्यानहरी का विवाएक नाग्यन्या के साथ संपन्न हुआ जो कि अब गर्ववती है ज्यानहरी अपने पुत्र के जन्म का प्रतिक्षा कर रहा है जिसके उपरांस ही वो युद्ध के लिए प्रस्तुत होगा किन्तों मैं अभी और प्रतिक्षा नहीं कर सकता मैं अभी प्रतिशोद लेने के लिए तक पर हूँ आप असुर गुरु हैं इसलिए आप ही मेरा मार्ट दर्शन कीजिए बताइए मैं क्या करूँ कहां चोट पहुँचाऊंगो कैसे पहुँचाऊंगो जिससे देवताओं को सरवाधिक आगहत पहुँचे यदि तुम वास्तव में देवताओं पर आगहत पहुँचाना चाहते हो तो तुम्हें महादेव पुत्र गणेश जी से निपटना होगा महादेव और पार्वती नंदन प्रथम पुझ्य गणेश जी देवताओं की शक्ति है जब भी किसी असुर राज ने देवताओं को नश्ट भरष्ट करने की योजनाओं का निर्मान किया है तब गणेश जी उसमें विग्न करता की भूमी का निभाई है यदि किसी यूपती से गणेश जी को ख्षती पहुँची तो तृदेवों को और माता आदी शक्ति को ख्षती पहुँचेगी और देवता किसी भी आकरवन से अपनी रक्षा करने में असमर्थ होंगे प्रभू, प्रभू, ये प्रभू का जी लगे? प्रभू, आप नहा? कब से पुका रहा हूं मैं आपको? मैं कितना हूप रहा हूं प्रभू? चलिए ना बहार और खुता करते हैं, प्रभू ओह, क्या हुआ मुशक जी आप मुझे इतना शान्त क्यों कर रहे हैं? देख नहीं रहे है, मैं ध्यान में बेठा हूं ध्यान में, किम तो क्यों प्रभू? क्यों का क्यार्थ है मूशक जी, अब मैं बड़ा हो चुका हूं और इस मरण नहीं आपको, हमने अभी-अभी तो मेरा जनमोत्सव बनाया इसलिए अब मुझे पिता श्री का अनुसरन करने का प्रयास करना चाहिए हाँ, उनकी समान बनना चाहिए किन्तु, किन्तु प्रभू मैंतु कृपा मुशक जी, कृपा कर यहां से प्रस्थान कीजिए अपसे मैं ऐसे ही रहने वाला हूँ ध्यान मेलीन, पिता श्री के ही समान जाइए जाइए, अब मैं बालक नहीं रहा मुशक जी जो आपके साथ क्रीडा करता रहूँ अच्छे, फिर मैं जाता हूँ प्रभू मैं भी आपके समान सत्ती में आगया था जब उन्होंने कहा कि अपसे वोसे ध्यान में ही लेन नहीं नहीं मेरे साथ क्रीडा नहीं करें नहीं हाँ प्रभू तभी तो मैं सोच रहा था कि आज भोर से गणेश दिखाई क्यों नहीं दिया हाँ माता विचार तो मैं भी कर रहा था कि आज भवन में इतनी शांती क्यों है हाँ और आज प्लाता तालता दर्रेटी ने मुझे एद्वाल भी तन नहीं दिया हाँ तभी आज भवन में कोई वस्तू नीचे किरके चिन भिन भी नहीं हूँ नात क्या हुआ है पुत्र गणेश को ये वेवार तो उसके स्वभाव से इतना विपृठ है कि मुझे तो उसके स्वास्त की चिंता होने लगी है उ मा इसमें चिंता की क्या बात अपी तो यदि गणेश अपने ध्यान पर एकाग रहना चाहता है तो ये तो उसका बहुत ही उत्कृष्ट निन्ने है मुझे ग्यात आप तो यही कहेंगे न आपको आपका ध्यान इतना प्रिय जो है किन्तो मेरा पुत्र गणिये शान्ती से एक स्थान पर कहां बैठा है परिवार का सरवाधिक नटखट बालक यदि शान्त हो जाएं तो इसमें चिन्ता का विशे तो है मैं अभी उसे समझाती ओ मा उसे उसकी च्छानुसा रहन दीजिये तो ये बताईए असुर गुरू गणेश को कहा पाओ और उसे कैसे ख्छती पहुचांग इसका तो एक अत्यनत सरल उपाय है दुर बुद्धी तुम गणेश जी के भक्तों को प्रताडित करो तो भगवान स्वैम उनकी रक्षा के लिए प्रकट होंगे मैं दुर बुद्धी आपके सुद्धी से प्रभावित हुआ असुर गुरू मैं आपके सुझावों का पालन करूँगा गणेश जी के भक्तों को त्रोस करूँगा मैं वध करूँगा और जब जब उनके भगवान गणेश जी अपने भक्तों की रक्षा के लिए प्रकट होंगे तब मैं उनका भी उचिन्ति उपाय करूँगा गणेश जी ओम नम शिवाई ओम नम शिवाई मा आप यहाँ पुत्र पुत्र तुम कुशल तो हो ना क्या कोई चंता सता रही है तुम्हें क्या किसी बात से सशंकित हो तुम पुत्र मुझे बताओ क्या हुआ है तुम्हें मा मैं सर्वता सा कुशल हूँ किन्तो आप मेरा ध्यान भंग कर रही है बुद्र, ये क्या हुआ है? अचानक इतने कमभीर क्यों हो गए हो तुम? मा, ये तो आपको भी स्मरण होगा ना? अपने जन्म दिवस पर मैंने क्या घोशना की थी? मैंने कहा था प्रत्येक वर्ष अपनी जन्म दिथी अर्थाद गणेश चतुर्थी पर मैं अपने भगतों की मनों कामना पूर्ण करने के लिए उन्हें वर्दान दूँगा उनके सभी वितने दूर करूँगा और मा, आप और पिताश्री तो मुझे सदा यही आभास कराती रहे हैं ना? कि मैं परंब्रम हूँ, तो अब मैं अपने उत्तरदायित्व को बड़ी गंभीरता से लूँगा मा और उसके लिए मेरा पिताश्री के समान एक आगर्चित होकर ध्यान करना तो अनिवारी है ना मा? हाँ मा, अब मैं पिताश्री के उदाहरन का अनुशरन करूँगा सदा ध्यान में लीन रहकर अपने भक्तों की प्रार्थना सुनते हैं वो मैं भी तो ध्यान मगन रहकर ही अपने भक्तों के साथ संपर के स्थापित कर सकूँगा और उन्हें जब मेरी आविशक्ता होगी मा तो मैं सर्वशक्तिमान भगवान के रूप में उनके सम्मुक प्रकट होकर उनकी रक्षा करूँगा परम व्रम्भ हूँ मैं तो मुझे उनके अनुरूप आचरन तो करना ही होगा न मा जो कुछ आपने और पिता श्री ने मुझे सिखाया है मा मैं उसी का पालन करने की तो चेश्टा कर रहा हूँ और आपने उसके आरंब में ही मेरा ध्यान भंग कर दिया मा पुत्र तुम्हारा प्रयोजन समझ गई हूँ मैं अब तुम निर्वेक ने ध्यान करों उसमें अब मैं कोई बाधा नहीं डालूंगी तुम स्वयम में ही रम जाओ एक ओर तुम्हारे पिता श्री और दूसरी ओर तुम अच्छा तो ये बात है फिर तो पुत्र तुम्हें परखने के लिए हमें भी कुछ करना ही चाहिए आइ वैउस सु मंसरीी – पूछ कर चाह्ता हैं पतो युरुक कुछ चाहिए ओम गंगंपटे नमा ओम गंगंऱ्पते नमा ओम गंगंपते नमा स्वामी। स्वामी, मैं पूजा के लिए स्वच, फाल और पुश्प ले आए हूँ मैं भी प्रभु के शिरी विग्रह के लिए मिट्टी एकत्रित कर चुका हूँ देवी लता व्रत संकल्प करने के उपरांत गणेश जी के पार्थिव शिरी विग्रह की रचना कर हम पूजा प्रारंब करेंगे और मैं भी बड़ी उत्सुकता से गणेश जी की पूजा करने के लिए तत्पर हूँ उन्हें समर्पित करने के लिए हमारे पास अधिक कुछ नहीं है किन्तु हमारी अटूट भगती हम उन पर अवर्ष्य निछावर कर सकते हैं अब हमें लौट कर पूजा की तैयारी शुरू करनी चाहिए जी स्वामी चाहू तो अभी इस ब्राह्मन और उसकी पत्नी का वद कर दूँ किन्तु ऐसा नहीं करूँगा मैं गणेश जी की पूजा करने जा रहे हैं न ये दोनो तो मैं इन्हें प्रताडित करूँगा घश्ट दूँगा तब देखताम गणेश जी इनकी रक्षा है तो यहाँ प्रकट होते हैं अधवा नहीं मेरा प्रभू तो ध्यान में है फिर्याईव ये सिर्फ क्या करें है सदियां मेरे प्रभू के परोत उमा श्यां आप प्रभू प्रभू ये खिर्याईवा नहीं यह यह सब क्या कर रहे है तो क्या क्या मुझे प्रभू को सादान करना था है ओम नम शीवाई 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 ओम नम शेवाई ये ध्यान करते करते अचानक मुझे लड़ों और मिष्ठानों के सुकंद क्यों आने लगी आहाँ, इतने सारे मिष्ठान हुम हुम, स्मरण आया माने कहा था, अन्न को ना कहना अन्न का अपमाल होता है वैसे भी ध्यान में ही तो ये मिष्ठान खाने है इसमें भला क्या अपत्ती हो सकती है वास्तों में थोड़ी है ना खाने है मुझे अब तो उधर भी अनुमती दे रहा है नहीं नहीं प्रभू, ये क्या करें आप, ये तो मात रिक जाल है आपका ध्यान भंक कर रहेगा मुझे जाकर प्रभू को सूजित कर देना चाहिए अरे, क्या हुआ पत्त, तुम तो ध्यान में बैठे थे फिर, वो मैं मा, फिर अचानक क्या हो क्या ओ, थ्यान करते करते भूख लग गई होगी है ना, इसलिए भोचन करने लग गए युक्ती, नहीं नहीं मा, मैंने कहा ये सब तो मुशक जी ने ग्रेंड किये है ये तो बहुत अच्छा ध्यान है गणिश मुझे भी ऐसा ध्यान सिखाने की कृपा कीजिये ना, पेताश्री जिसके फल स्वरू इतने लड्डू खाने का अउसर प्राप्थ होता है हाहा दुर्बुद्धे की कुबुद्धी क्रियानवित्ध हो गई है अब इन दोनों ब्रामन ब्रामनी को सताने का आनंद लूँगा मैं उचित है उचित है, आप सभी मुझे गंभीरता से नहीं लेते ना तो और मनुरंजन केजी अपना, हसी आप सभी, मैं तो ये शेश लड्डू भी ग्राण करता हूँ नहीनना लूङए झाल करें झाल कर दो, मैं कर दो कर दो कर द白 है अझायक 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 क्योंतर अवश्य ही किसी भक्त की साहिता के पुकार सुनी है पुत्रकनेश ने पुत्रकार्दिके अब हमें गनेश को अकेला छोड़ना होगा स्वामी आपका पाऊ तो आहत हो गया है मैं आपकी साहिता करती हूँ ये किनकी पुकार्दी क्या कोई संकट में है देवी लता ये घाव तो भर जाएंगे मैं पुन्हा कुशन हो जाऊंगा किन्तु दुख तो मुझे इस बात का है कि जो मिट्टी मैंने पूजा के लिए एकत्रित की थी वो गिर गई आप उटिया में जाईए और पूजा की सामगरी तयार करना आरहम कीजिए मैं पुन्हा मिट्टी एकत्रित करके लाता हूँ पूजा का एक उचित मूरत होता है इसलिए अब हमें पूजा में और विलम नहीं करनी चाहिए पार्वती नंदन गड़ेश जी की पूजा के पूर ये कैसा विग्नुत बन हो गया नहीं नहीं इस विचार को तो मुझे अपने हिदय में भी नहीं लाना चाहिए देवी लता वरत संकल्प कर हमें अब गड़ेश जी के पार्थिव शिरी विग्रे की रचना करनी चाहिए अब सब उचित है अब समय पर हम पूजा अप्ठारंप कर सकेंगे अब सब उचित नहीं सब पिगड़ जाएगा अभी सवामी? स्वामी, क्या हुआ? आपको कोई कटिनाई हो रही है? जो मिट्टी मैंने पूर्व में उठाई थी, वो गीली थी. ये मिट्टी, इसमें तो पानी डालने में भी नहीं जुड रही है. स्वामी, पूजा के पुष्प नेश्ट हो रहे हैं. पर ये कैसे हो सकता है? मैंने तो बहुत ध्यान से एक-एक पुष्प को चुना था. सब भी पुष्प निर्मल थे. और उनमें कोई कीट नहीं था. तिर ये कैसे संभव है? ये तो विग्न का आरंब मात्र है. अब देखता हूँ ये कैसे संपन करते हैं कडेश की पूजा. ये किस प्रकार के संकट का भास है, जो मुझे सुनाई पढ़ रहा है?